जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज के इस सेशन में हम लोग Surds and Indices के महत्वपूर्ण सवाल करेंगे और इन सवालों को बेस्ट कॉन्सेप्ट और बेस्ट ट्रिक के साथ सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। वीडियो पूरा अंत तक देखिए देखिएगा यहाँ पर, और महत्वपूर्ण सवाल लेकर आए हैं जो कि आपके प्रीवियस ईयर्स में पूछे जा चुके सवाल हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर पहला सवाल देखते हैं दोस्तों, क्या दिया गया है। यदि दो की पावर दो x minus y equal to सोलह है और दो की power x plus y equal to बत्तीस है तो x into Y का वैल्यू बताना है। यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा कैसे इसको हम लोग करेंगे। इस टाइप का सवाल जब भी आएगा, ये आपके SSC CPO में पूछा गया सवाल है, है ना। देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर क्या है हमारे पास, दो की पावर दो एक्स माइनस वाई है। ठीक है, क्या है, दो की पावर दो की पावर दो x minus y equal to ये क्या है। अब इस सोलह को क्या हम दो के पावर में बदल सकते हैं क्या? बिल्कुल बदल सकते हैं। तो सोलह जो होता है दोस्तों, ये क्या होता है, ये होता है दो की पावर चार। दो की पावर चार का मतलब क्या, दो का चार बार गुणा। तो दो का जब हम चार बार गुणा करते हैं तो सोलह होता है, और सोलह को हम लोग दो की पावर चार लिख सकते हैं। यानी इस सोलह के स्थान पर अपन लोग क्या लिख सकते हैं, दो की पावर चार लिख सकते हैं। अब इधर भी बेस दो है और इधर भी बेस दो है, यानी दोनों साइड हमारा बेस जो है वो इक्वल हो गया। तो जब बेस हमारा इक्वल हो जाए दोनों साइड का और बीच में बराबर रहे, इसका मतलब कि पावर भी हमारा बराबर हो जाएगा, है ना। बात तो यही हुई। तो यहाँ से यहाँ से यहाँ से हम लोग पावर को बराबर कर सकते हैं क्योंकि बेस बराबर हो गया हमारा, है ना। जिसे एक रूल आप लोग ध्यान रखिएगा, क्या रूल है वो, यहाँ पर यह है कि अगर a की पावर n है और इक्वल टू a की पावर m है, तो यहाँ पर जो देख लीजिए चूंकि बेस हमारा इक्वल है तो पावर भी इक्वल हो जाता है, इसलिए इसलिए क्या हो जाएगा, n equal to M हो जाता है। मतलब यहाँ पर यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं कि इसका पावर कितना है, दो एक्स माइनस वाई, और इसका पावर चार है, ये दोनों को हम लोग बराबर कर दिए। इसी तरीके से इधर भी हम लोग देखें तो क्या हो जाएगा, अपन लोग बत्तीस को बत्तीस को क्या लिख सकते हैं, बत्तीस को लिख सकते हैं दो की पावर पाँच, दो की पावर पाँच बत्तीस होता है। तो यहाँ भी देखिए दो की पावर एक्स प्लस वाई है और बराबर में भी दो की पावर पाँच हो गया, बेस बराबर हो गया तो पावर इक्वल हो जाएगा, यानी एक्स प्लस वाई का वैल्यू कितना आ जाएगा, एक्स प्लस वाई का वैल्यू, एक्स प्लस वाई का वैल्यू कितना आ जाएगा दोस्तों, पाँच। इधर का पावर उधर का पावर दोनों बराबर कर दिए। अब क्या करना है आपको, इन दोनों को बस सॉल्व ही तो करना है, बस आपका आंसर आ जाएगा। देखिए यहाँ पर जोड़ दें अगर, तो जोड़ देंगे हम लोग तो ये वाला और ये वाला कट जाएगा क्योंकि minus y plus y cancel हो गया। और जोड़ेंगे तो दो एक्स और एक्स कितना हो जाएगा, ये हो गया तीन एक्स इक्वल टू, इधर जोड़ दीजिए चार और पाँच कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। यानी यहाँ से x का वैल्यू कितना आ गया दोस्तों, x का वैल्यू आ जाएगा तीन, है ना। तीन से ये तीन बार में कट जाएगा, तो x का वैल्यू तीन आ गया। अब आप क्या कर सकते हैं, X का वैल्यू किसी एक इक्वेशन में रख के y का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर दूसरे इक्वेशन में अगर हम रखें तो क्या हो जाएगा, x plus Y का वैल्यू पाँच है, यहाँ से x का वैल्यू कितना आया है, तीन आया है, मतलब y का वैल्यू कितना रखना पड़ेगा, दो, है ना, तभी तो तीन के साथ दो जुड़ के पाँच बनेगा, मतलब यहाँ पर y का वैल्यू कितना आ जाएगा, y का वैल्यू दो आ जाएगा दोस्तों। अब आपको पूछा क्या है, सवाल में पूछा है x into Y का वैल्यू, x का वैल्यू तीन, y का वैल्यू दो, यानी x into y, x into y कितना हो जाएगा, x का वैल्यू तीन, y का वैल्यू दो, आ गया हमारे पास छः, is the right answer. यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका उत्तर, ठीक है। तो ये रूल आप लोग ध्यान रखिएगा कि अगर बेस इक्वल है, बेस मतलब आधार, तो पावर भी हमारा इक्वल हो जाता है। समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल हम लोग देखते हैं। बेहतरीन सवाल करवाने वाले हैं आपको, जाइएगा कहीं नहीं, ध्यान से वीडियो को देखते रहिएगा। देखिएगा दोस्तों यहाँ पर अगला सवाल जबरदस्त सवाल है, ये भी ये भी आपके एसएससी में पूछा जा चुका सवाल है, है ना। देखिएगा कैसे करना है, है उसी टाइप का सवाल, अगर आप चाहें तो एक बार वीडियो रोक कर इसको सॉल्व करने का प्रयास कर सकते हैं, ठीक है, आसान सा है, बन जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर तीन की पावर एक्स प्लस वाई है, इस इक्यासी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, इस इक्यासी को क्या तीन के पावर में कुछ लिख सकते हैं, तो तीन का पावर जो चार होता है दोस्तों, तीन का पावर चार है ना, ये तीन का पावर चार का मतलब होता है इक्यासी। भाई कैसे कैसे, तो यहाँ पर तीन की पावर चार का मतलब क्या हुआ, तीन का चार बार गुणा, जितना पावर होता है उतना ही बार मल्टीप्लाई हो जाता है, है ना। तो तीन का पावर जब हम चार लिखेंगे तो ये हुआ तीन तीन नौ, और इधर भी तीन तीन नौ, यानी ये नौ नहीं है इक्यासी हो गया, है ना। यानी तीन की पावर चार का मतलब होता है दोस्तों इक्यासी। समझ में आई बात। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ भी तीन हो गया, यहाँ भी तीन हो गया, बेस इक्वल हो गया हमारा, तो पावर को आप बराबर कर दीजिए। इधर का पावर है एक्स प्लस वाई, तो ये हुआ एक्स प्लस वाई, और उधर का पावर है चार, ठीक है। अब इसको देखिए, इस इक्यासी को अपन लोग तीन की पावर चार लिख सकते हैं, यानी यहाँ पे हुआ दोस्तों ये तीन की पावर चार, और इसका भी पावर, इसका भी पावर क्या है यहाँ पर, एक्स माइनस वाई है कि नहीं, है ना भाई। तीन की पावर चार का वैल्यू क्या हुआ, इक्यासी हुआ, और उसके भी पावर में एक्स माइनस वाई है, तो यहाँ पर एक्स माइनस वाई हो गया। इधर तीन है, इसको हम तीन की पावर एक लिख सकते हैं। अब एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, एक रूल ये है कि यहाँ पर, यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, यहाँ पर अगर ए की पावर m है और इसका होल पावर n है, तो इसका मतलब होता है कि ए की पावर, ये दोनों पावर आपस में मल्टीप्लाई हो जाते हैं जब आपका ब्रैकेट लगा हो, है ना, तो m इंटू एन हो जाता है। ये क्या हो जाता है, m into N. ऐसे ही इसमें भी देख लीजिए, ये जो चार है इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर क्या हो गया, चार चार और x minus Y के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, x minus Y के साथ मल्टीप्लाई और इक्वल टू, क्योंकि बेस इधर कितना है तीन है और इधर भी बेस तीन है, इक्वल टू इसका पावर यानी वन। अब इसको आप सॉल्व कर सकते हैं, देखिएगा कैसे कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर X minus Y का वैल्यू कितना आ जाएगा दोस्तों, ये आ जाएगा एक बटा के चार, है ना भाई, चार को इधर ले जाएंगे। अब एक है x plus Y और एक है x minus Y, आपको निकालना है वैल्यू किसका, x का, ठीक है। तो यहाँ पर एक फॉर्मेट याद रखिएगा कि अगर a plus B और a minus B इस फॉर्मेट में अगर आपको कोई सर्वसमिका दिया है या कोई व्यंजक दिया है तो उसमें x और y या फिर a और b का वैल्यू निकालना बहुत आसान होता है। यहाँ पे x minus Y है, यहाँ पे यहाँ पे x plus Y है, यहाँ पे x minus Y है। X का वैल्यू निकालना है यानी जिसके साथ पॉजिटिव लगा है उसका वैल्यू निकालने के लिए यहाँ पर क्या आया है देख लीजिए, x minus y equal to one upon four. अगर x का वैल्यू निकालना है दोस्तों तो क्या करना पड़ेगा आपको, दोनों को जोड़कर दो से भाग, तो दोनों को जोड़ दीजिए, चार और चार, एक बटा चार, चार और एक बटा चार, इसको जोड़ के आप दो से भाग कर दीजिए, है ना। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, चार चौक सोलह, एक एक सत्रह, है ना, तो सत्रह बटे चार और ये बटे दो अब पहले से नीचे है, यानी ये हो गया हमारा सत्रह बटा आठ। आपको x का वैल्यू पूछा था ना, तो x का वैल्यू यहाँ पर आ गया सत्रह बटे आठ। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं साथियों कि ये वाला क्लियर हो गया होगा आपको कॉन्सेप्ट जो भी हम यहाँ पर बताए हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप बहुत जल्दी जल्दी कर सकते हैं और जल्दी जल्दी तभी होगा जब आप प्रैक्टिस करेंगे। वो कहते हैं ना कि करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। मतलब ये है इसका कि अगर आप जितना ज़्यादा अभ्यास करते हैं उतना ज़्यादा आप उसमें माहिर होते जाते हैं। तो अभ्यास पर डिपेंड करता है, आप प्रैक्टिस कितना करते हैं इस पर डिपेंड करता है। समझ में आ गया दोस्तों? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल हम लोग यहाँ पर देखते हैं, इंपॉर्टेंट सवाल। देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला सवाल, ये सवाल तो एकदम बहुत आसान सा सवाल है, आप लोग इसको कर लेंगे, है ना। देखिए कैसे होगा, यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो ऐसे सवालों को ना आपको लास्ट से यानी अंदर से सॉल्व करना शुरू करना होता है। मतलब हम यहाँ से सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलिए करते हैं यहाँ पर इस रूट इक्यासी मतलब इक्यासी का वर्गमूल, तो इक्यासी का वर्गमूल का मतलब क्या हुआ, नौ। ये नौ जो है 135 के साथ जुड़ेगा, तो 135 और 9 कितना हो गया दोस्तों, 135 और 9 हो गया 144। इस 144 के ऊपर वर्गमूल लगा है, ये वाला वर्गमूल हमारा, तो 144 का वर्गमूल हो जाएगा दोस्तों कितना, 12, मतलब इतने का वैल्यू आ गया 12, ठीक है। ध्यान से सुनते जाइएगा, 12। अब ये 12 जो है दोस्तों इस 4 के साथ जुड़ेगा, तो 12 और 4 कितना हो गया, 16 हो गया, और 16, 16 के ऊपर ये वर्गमूल लगा है, मतलब इतने का वैल्यू, तो 16 का वर्गमूल कितना हो जाएगा, 4, इतने का वैल्यू आ गया आपके पास 4। अब ये 4 जो है दोस्तों इस 21 के साथ जुड़ेगा, तो 21 और 4 कितना हो जाएगा, 25 हो जाएगा। 25 के ऊपर वर्गमूल लगा है, यानी इतने का वैल्यू कितना हो गया, 25 का वर्गमूल 5 हो जाएगा। अच्छा, अब ये जो 5 है दोस्तों प्लस लगा है, यानी इस 220 के साथ जुड़ेगा, तो 220 प्लस 5 कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा 225, 225 और इसके ऊपर ये पूरा वर्गमूल लगा हुआ है तो इसके ऊपर वर्गमूल लगा दीजिए। अब 225 का वर्गमूल हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर 15, मतलब कि यहाँ पर जो इसका आंसर आएगा वो कौन सा आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पर आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इस टाइप का सवाल जो है ना बड़ा आसान सा होता है, बशर्ते यहाँ पर आपको टेक्निक पता होना चाहिए कि कैसे सॉल्व करना है। आप इसको बस पाँच सेकंड के अंदर बता सकते हैं, बहुत आसान था, ठीक है। देखिए कैसे, इक्यासी है, नौ आया, एक सौ एक सौ पैंतीस के साथ नौ जुड़ेगा, एक सौ चौवालीस हो गया, बारह आया, बारह चार सोलह, सोलह का वर्गमूल चार आया, चार और इक्कीस पच्चीस हो गया, पच्चीस का वर्गमूल पाँच आया, फिर पाँच और दो सौ बीस, दो सौ पच्चीस हो गया, दो सौ पच्चीस का वर्गमूल पंद्रह आ गया। आसान सा एक लाइन में, इसमें आपको पेन उठाने की भी ज़रूरत नहीं है, है ना, सिर्फ आप इसको देखकर इसका आंसर कर सकते हैं। तो ये भी आपके एफ सी आई में पूछा गया सवाल था और रेलवे वगैरह में ऐसे सवाल तो आते ही रहते हैं, हमेशा आते रहते हैं, ठीक ना। चलिए उम्मीद करते हैं कि क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल हम लोग यहाँ पर देखते हैं। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर बड़ा ही ज़बरदस्त सवाल है एकदम, इसमें जो Surds and Indices उसका बेसिक कॉन्सेप्ट लगने वाला है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या दिया है, इक्यासी की पावर 0.25, एक तो यहाँ पर पॉइंट देख के आपको घबराना नहीं है, ठीक है, क्योंकि पॉइंट दे दिया है तो कुछ स्टूडेंट्स क्या होते हैं घबरा जाते हैं कि भाई अब इसको कैसे करना है। तो एकदम आसान सा तरीका हम आपको बता रहे हैं। यहाँ पर 9 की पावर 0.5 है, यहाँ पर 27 की पावर 1.5 है, यहाँ पर भागे फिर है 243 की पावर यहाँ पर क्या है आपके पास, ये है 0.5, ठीक है। सुनिए अब क्या यहाँ पर कुछ रूल्स हम आपको बता देते हैं ना। चलिए दोस्तों यहाँ पर rule number one, rule number one है दोस्तों कि अगर आपको ऐसे दिया है ए और यहाँ पर छोटा सा एन दिया है, यहाँ पर कुछ भी दिया है, जैसे मान लीजिए एन दिया है, है ना, इसको अगर हम पावर में ले जाएं तो ये होता है दोस्तों ए का पावर, ये जो छोटा सा एन है ना ये वन अपॉन एन हो जाता है। जैसे अगर हम कहें कि यहाँ पर, यहाँ पर ए का क्यूब रूट है, ए का क्यूब रूट है, है ना, ये तीन क्या दर्शाता है हमको, तीन दर्शाता है हमको क्यूब रूट, ठीक है। इसका मतलब यह है कि ये जो है ए का पावर वन अपॉन थ्री है, तो यहाँ पर जो भी लगा रहेगा वो उसके पावर में एक बटे करके लग जाएगा, समझ में आया। ऐसे ही अगर हम कहें कि यहाँ पर, यहाँ पर जैसे मान लीजिए पाँच लिखा है, फिफ्थ रूट है, है ना, तो ये यहाँ पर अंदर ए है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ए का पावर ये वन अपॉन फाइव है। बात समझ में आई। अब यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ और जानिएगा, अगर मान लीजिए आपके पास सिर्फ इतना लिखा है, तो सिर्फ अगर इतना लिखा है तो इसका मतलब होता है कि ये स्क्वायर रूट है, ये यहाँ पे दो लिखा नहीं जाता है, यहाँ पर दो होता ही है, है ना, लिखते नहीं हैं हम लोग लेकिन वहाँ पे दो होता ही है, अगर कुछ भी नहीं लगा है तो वहाँ पर दो होता है, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि ये है एक की, ए की पावर वन अपॉइंट टू। बात क्लियर हो गई। तो इतना ही कॉन्सेप्ट है, इसको अब यहाँ पर अप्लाई करते हैं।
देखिए दोस्तों, यहाँ पर 0.25 का वैल्यू क्या होता है? 0.25 का वैल्यू एक बटा चार होता है, होता है कि नहीं भाई? एक को चार से भाग करेंगे 0.25 आ जाएगा, है ना। या फिर अगर आप दशमलव में नहीं बदलना जानते हैं तो कैसे करेंगे? 0.25 को अगर हम फ्रैक्शन में बदलें तो कितना हो जाएगा? ऊपर हो जाएगा 25 और नीचे हो जाएगा, पॉइंट के बाद दो अंक है तो यहाँ पर दो जीरो लग जाएगा। पच्चीस एक कम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, एक बटा चार आया कि नहीं? यानी जीरो पॉइंट टू फाइव का मतलब होता है एक बटा चार। अब आपको शायद क्लियर हो गया होगा, ठीक है। देखिए दोस्तों, अभी अभी हमने बताया कि इक्यासी जो होता है वो तीन की पावर चार होता है भैया, है ना। तो यहाँ पर क्या हुआ, तीन की पावर ये चार हुआ और इसके पावर में इक्यासी को तो हमने तीन की पावर चार लिख दिया, इसके पावर में है zero point two five. Zero point two five का मतलब क्या, वन अपॉन फोर इंटू यहाँ पर नाइन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, तीन की पावर दो, तीन का स्क्वायर नौ होता है कि नहीं, बिल्कुल होता है। और इसके भी पावर में क्या दिया गया है, जीरो पॉइंट फाइव। अब जीरो पॉइंट फाइव का मतलब होता है एक बटा दो, जीरो पॉइंट फाइव मतलब क्या होता है, एक बटा दो होता है, है ना। पॉइंट से आप फ्रैक्शन में बदल सकते हैं। इंटू यहाँ पर सत्ताईस है, सत्ताईस को आप लोग लिख सकते हैं तीन की पावर तीन, बिल्कुल लिख सकते हैं भाई, तीन का क्यूब कितना होता है, सत्ताईस है ना होता है। और इसके पावर में वन पॉइंट फाइव दिया है। अब देखिए दोस्तों, इस 1.5 को आप ऐसे ही रहने दीजिए, ठीक है, इस 1.5 को ऐसे ही रहने दीजिए। अच्छा, यहाँ पर है भाग आपका, इस 243 को देखिए, दो सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतालीस को अगर हम अभाज्य गुणनखंड में तोड़ेंगे तो 243 होता है दोस्तों तीन की पावर पाँच, यानी तीन का पाँच बार गुणा, ठीक है। या फिर आप इक्यासी तिया कह सकते हैं भाई। जैसे देखिए यहाँ पर 243 जो है, दो सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतालीस क्या हो जाएगा, तीन का पाँच बार गुणा है ना, तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणा तीन गुणा तीन, अगर इन सभी को गुणा करें, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, नौ नौ इक्यासी, इक्यासी तिया दो सौ तैंतालीस, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो दो सौ तैंतालीस है ये होगा हमारा तीन की पावर पाँच, ठीक ना। तो यहाँ पर ये हो जाएगा कितना, तीन की पावर पाँच, तीन की पावर पाँच। अच्छा यहाँ पे गुणा कर दिए हैं क्या, डिवाइड होगा, है ना, डिवाइड। चलिए तीन की पावर पाँच और इसका भी पावर क्या है दोस्तों, जीरो पॉइंट फाइव है, इसको मत बदलिए अभी, ठीक है। अच्छा अब देखिए, अब देखिए ध्यान से भाई, यहाँ पर ये चार और एक बटे चार के बीच में गुणा होगा, है ना, क्योंकि दोनों पावर के बीच में यहाँ पर ब्रैकेट लगा है, मतलब मल्टीप्लाई होगा। जब ही जैसे ही मल्टीप्लाई होगा, ऊपर से और नीचे से चार मल्टी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से ये दो और ये दो कैंसिल हो गया, मतलब यहाँ पे बचा तीन की पावर एक और यहाँ पे बचा तीन की पावर एक, है ना। यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तीन की पावर, देखिए तीन का मल्टीप्लाई वन पॉइंट फाइव के साथ, तो पंद्रह तिया पैंतालीस यानी चार दशमलव पाँच हो गया, है ना। अच्छा इस भाग को देखिए दोस्तों, इस भाग को आप लोग समझिएगा। देखिए अगर हम भाग को मल्टीप्लाई में बदलते हैं, ठीक है, देखिएगा अगर आपके पास ऐसा कुछ है, यहाँ पर जैसे मान लीजिए चार बटे ए की पावर एन है, ऊपर कुछ भी हो सकता है। अगर हम इसको ऊपर ले जाएं, बटे से मल्टीप्लाई में ले जाएंगे तो यहाँ पर ये हो जाएगा चार और गुणा ये जो नीचे वाला है जब ऊपर जाता है तो इसके पावर का चिन्ह बदलता है, पावर का साइन बदलता है, ठीक ना, यानी ये हो जाएगा ए की पावर माइनस एन। तो अगर हम नीचे से ऊपर ले जा रहे हैं, डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में ले जा रहे हैं, तो पावर का साइन बदल जाएगा। अगर नीचे माइनस है तो ऊपर जाके प्लस हो जाएगा, अगर नीचे प्लस है तो ऊपर जाके माइनस हो जाएगा। इसी तरीके से अगर हम ऊपर से नीचे ले आएँ, यानी न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर में ले आएंगे, तो पावर जो है उसका भी साइन बदल जाएगा। ठीक है, तो चाहे ऊपर से नीचे ले जाएं चाहे नीचे से ऊपर ले जाएं, पावर हमेशा, पावर का साइन बदलता है। समझ में आया ना। चलिए, तो यहाँ पर देखिएगा हम क्या करते हैं, इसको इस भाग को इस भाग को गुणा में बदल देते हैं, यानी नीचे से ऊपर ले जाते हैं। तो ऊपर ले जाएंगे तो ये कितना हो जाएगा तीन, है ना, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है तीन, और पावर में देखिए कितना हो जाएगा ये पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई टू पॉइंट फाइव के साथ, फाइव के साथ करेंगे तो पाँच पचम पच्चीस, यानी कितना हो जाएगा टू पॉइंट फाइव हो जाएगा। लेकिन नीचे में बटे में ना ये पावर पॉजिटिव था, ऊपर जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा, ठीक है, यानी माइनस टू पॉइंट फाइव हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर, अब देखिए दोस्तों यहाँ पर सभी का बेस आप लोग देख रहे होंगे सेम है, यहाँ भी तीन है, यहाँ भी तीन है, यहाँ भी तीन है, यहाँ भी तीन है, बेस इक्वल है, तो पावर जो है वो ऐड हो जाते हैं। अगर बेस हमारा समान है और मल्टीप्लाई हो रहा है तो पावर जुड़ जाता है, ठीक है। यानी अगर ऐसा कुछ है ए की पावर m और इंटू ए की पावर n है, तो बेस यहाँ पर सेम है, पावर हमारा जुड़ जाएगा, यानी m plus N हो जाएगा। तो चूंकि यहाँ पर बेस हमारा सेम है तो सभी का पावर ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए कितना हो गया, एक और एक दो, दो और इसमें चार पॉइंट पाँच जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा छः पॉइंट फाइव, और छः पॉइंट फाइव में दो पॉइंट फाइव घट जाएगा हमारा, तो सिक्स पॉइंट फाइव में, यानी ये हो गया हमारा सिक्स पॉइंट फाइव में टू पॉइंट फाइव को घटाइए तो सिक्स पॉइंट फाइव में से टू पॉइंट फाइव घटेगा तो हमारा कितना बचेगा, चार बचेगा। यानी इसका वैल्यू हुआ तीन की पावर चार, और तीन का पावर चार होता है दोस्तों इक्यासी, यानी यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होने वाला है। बात समझ में आई कि नहीं? ठीक है, तो यहाँ से हमको बहुत कुछ सीखने को मिला, बहुत से रूल्स सीखने को मिले जो Surds and Indices के हैं, घातांक और करणी के बेसिक बेसिक रूल हमको सीखने को मिले हैं। तो उम्मीद करते हैं साथियों कि यहाँ पर ये सवाल तो आपको समझ में आया होगा अच्छे तरीके से, है ना। बहुत बेहतरीन सवाल था, सीएचएसएल में पूछा गया सवाल था ये, सोचिए, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल हम लोग यहाँ पर देखते हैं क्या दिया गया है।
अगला सवाल यहाँ पर बेहतरीन सवाल है, देखिएगा यहाँ से इस सवाल से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा दोस्तों, बहुत सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हम आपको बताने वाले हैं, है ना। तो ध्यान से देखिए, यहाँ पर क्या है, three plus two root two और इसका पावर माइनस थ्री है, plus three minus two root two और इसका पावर माइनस थ्री है। यहाँ पर एक काम करते हैं हम लोग, क्या इस पावर माइनस को पॉजिटिव में कन्वर्ट कर लेते हैं पहले, है ना। तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हमने आपको क्या बताया कि अगर a की पावर माइनस एन है, इसको पॉजिटिव बदलना है तो इसको नीचे लाना पड़ेगा, है ना, तभी तो पॉजिटिव बदलेगा। यानी साइन कब बदलता है, जब ऊपर से नीचे ले आते हैं या फिर नीचे से ऊपर ले आते हैं। ये पहले ही ऊपर है, इसको नीचे लाने के लिए नीचे लाएंगे तब तो हमारा पॉजिटिव साइन होगा, यानी a to the power n हो जाएगा। तो इसका पावर, पावर का साइन बदलने के लिए हमको नीचे लाना पड़ेगा, यानी ये हो जाएगा वन अपॉन वन अपॉन कितना, तीन प्लस तीन प्लस यहाँ पर कितना हो गया ये two root two, two root two और इसका भी हो जाएगा ये क्यूब, है ना, फिर प्लस बीच में लगा है आपका प्लस। अब आगे सुनिए, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर भी वैसे ही होगा, one upon three minus two root two, two root two और इसका भी पावर बन जाएगा पॉजिटिव का थ्री, ठीक है। अब आगे इसको सॉल्व करना है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर आगे इसको सॉल्व करने का क्या तरीका होने वाला है वो आपको समझने वाला है, समझने वाली बात ये है, ठीक है। ध्यान से देखिए, देखिए यहाँ पर देखिए इस पावर थ्री को जो नीचे लगा है, क्या हम इसको सभी जगह लगा सकते हैं, पूरे का पावर कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, है ना, पूरे का पावर बना सकते हैं। कितना, यहाँ पर इसको हम लोग कुछ इस टाइप से कर सकते हैं, है ना, क्योंकि भाई एक क्यूब भी एक ही होगा, तो ऊपर एक तो पहले से था और नीचे वाला के भी क्यूब हो जाएगा ये। इसी तरीके से इस वाले को भी हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर इसका पूरे का क्यूब हम बना सकते हैं इसको, मतलब ये कुछ इस टाइप से हो जाएगा। अब सुनिए आपको क्या करना है, इस क्यूब के अंदर ये जो यहाँ पर है इसका भी आप रेशनलाइजेशन करिए और इसका भी आप रेशनलाइजेशन करिए। तो रेशनलाइजेशन करने का एक आसान सा तरीका हम आपको बताते हैं। देखिए क्या है, रेशनलाइजेशन करने के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, देखिएगा यहाँ पर, यहाँ पर है ना, यहाँ पर देखिए जो नीचे है उसका साइन बदल के ऊपर गुणा कर दीजिए। तो नीचे क्या है, तीन प्लस दो रूट दो, इसका साइन बदलिए बीच में और ऊपर गुणा कर दीजिए, यानी यहाँ पर क्या हो जाएगा तीन माइनस दो रूट दो, ठीक है, और बटे में, बटे में दोनों का स्क्वायर करके घटा दीजिए, है ना। तो दोनों का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ माइनस दो रूट दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा, दो का स्क्वायर चार और रूट दो का स्क्वायर दो हो जाएगा, यानी चार गुणे दो आठ हो जाएगा, नीचे हो गया आठ, और ये क्यूब लगा है तो क्यूब लगे रहने दीजिए। प्लस यहाँ पर देखिए इसी तरीके से इसका भी रेशनलाइजेशन करेंगे हम लोग, तो यहाँ पर कितना होगा, नीचे का साइन बदल के ऊपर गुणा, यानी कितना हो जाएगा तीन प्लस, क्योंकि नीचे माइनस है तो ऊपर प्लस हो जाएगा, दो रूट दो, है ना, और नीचे का स्क्वायर करके घटाना है बस आपको। तो यहाँ से तीन का स्क्वायर नौ, तीन का स्क्वायर नौ और घटाए। देखिए दोस्तों, चाहे माइनस रहे चाहे प्लस रहे, स्क्वायर करके घटाना ही घटाना है, ठीक है। यहाँ भी प्लस था तो भी हमने घटाया, यहाँ माइनस है तो भी हम घटाएंगे ही, ठीक है ना। तो इसका भी स्क्वायर नौ करेंगे, नौ हो गया, और दो रूट दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। यहाँ पर ये क्यूब हो गया। अब देखिए नौ माइनस आठ का मतलब क्या हुआ, नौ माइनस आठ का मतलब क्या हुआ, ये हो गया एक और ये भी हो गया एक, है ना। तो एक का क्यूब नीचे एक का क्यूब, यहाँ भी नीचे एक का क्यूब, उससे तो कोई मतलब है नहीं, है ना। मतलब ये हुआ हमारा कि तीन माइनस दो रूट दो का क्यूब यहाँ से कितना हो गया, तीन माइनस, एक बार और लिख देते हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए, है ना। तीन माइनस दो रूट दो का क्यूब और प्लस तीन प्लस दो रूट दो का क्यूब हो गया ये, है ना। अब सुनिए यहाँ पर, अब एक गजब का कॉन्सेप्ट यहाँ पर दिख रहा है हमको, क्या दिख रहा है देखिएगा। अगर हम तीन को ए माने, दो रूट दो को बी माने, तो ए माइनस बी का क्यूब और ए प्लस बी का क्यूब ये हमारा बन रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से आपको पूरा हम उस सर्वसमिका को सॉल्व करके बताते हैं। देखिएगा ए माइनस बी का होल क्यूब है ना, और प्लस बीच में प्लस लगा है, और ए प्लस बी का whole cube, A plus B का होल क्यूब। देखिए दोस्तों यहाँ पर दोनों का वैल्यू रख दीजिए। ए माइनस बी का होल क्यूब कितना होता है, ये होता है आपका A cube minus B cube और कितना हो जाएगा minus minus three A square B और plus three A B square, ठीक है। ये इतने का वैल्यू हुआ ये। फिर प्लस लगा है तो प्लस ए प्लस बी का होल क्यूब लिख दीजिए। तो ए प्लस बी का होल क्यूब कितना होता है, A cube plus B cube plus three A square B और plus three A B square, ये हो गया। अब यहाँ से देखिए जब इन दोनों को हम लोग जोड़ेंगे तो क्या होगा, minus B cube plus B cube cancel हो गया, minus three A square plus three A square B cancel हो गया, बचा क्या हमारे पास यहाँ पर ये देख लीजिए, A cube plus A cube यानी टू ए क्यूब हो गया और प्लस यहाँ से three A B square three A B square यानी सिक्स ए बी स्क्वायर हो गया यहाँ पर, सिक्स ए बी स्क्वायर। अब यहाँ से देखिए दोस्तों ए और बी का वैल्यू पुट करना है आपको। ए हमारा कितना था, ए हमारा था तीन, ये है ए, और दो रूट दो हमारा था बी, है ना। तो दोनों का वैल्यू पुट कर दीजिए, कितना हो जाएगा, यहाँ पर यह है दो, ए का क्यूब मतलब तीन का क्यूब, तो तीन का क्यूब कितना होता है, तीन का क्यूब होता है आपका सत्ताईस, ठीक है, प्लस यहाँ पर छः है तो ये हो गया छः, ए, ए का मतलब क्या तीन, और इंटू बी का स्क्वायर, बी का स्क्वायर करेंगे तो क्या इतना आएगा, दो रूट दो का स्क्वायर कितना आ जाता है, आठ आ जाता है, है ना, यानी ये हो गया हमारा आठ। सत्ताईस दूना हो गया चौवन और प्लस ये कितना हो गया छः त्रिक अठारह, अठारह अट्ठे कितना हो जाएगा, ये आप लोग कर लीजिए, अठारह अट्ठे है ना, कितना होगा अठारह अट्ठे कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस, है ना, एक सौ चौवालीस, हाँ ठीक है, चलिए एक सौ चौवालीस हो जाएगा। अब यहाँ से इन दोनों को जोड़ दीजिए, जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, चार चार आठ, चौदह और पाँच उन्नीस, यानी एक सौ अंठानवे आ जाएगा। यानी इस टोटल को हम लोग सॉल्व करेंगे दोस्तों तो कितना आएगा, वन नाइन्टी एट आएगा। देख लीजिए ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर बनेगा। तो थोड़ा लेंदी था, लेकिन अगर आप फास्ट हैं कैलकुलेशन करने में, हर एक चीज़ें जैसे आपको अगर आसानी से परिमेयीकरण करने आता है, रेशनलाइजेशन करने फटाक फटाक से करने आता है, तो सवाल आसानी से आप लोग बना लेंगे, ठीक है। चलिए उम्मीद करते हैं। अच्छा एक चीज़ और, एक चीज़ और, अगर कुछ ऐसा रिजल्ट आता है, मतलब कि कुछ इस फॉर्म में बनता है, तो इस पूरे का रिजल्ट आप लोग ध्यान में रखिएगा। क्या होता है, इतना होता है two a cube plus six a a b square, ठीक है। अगर ऐसे दे दिया कि ए माइनस बी का whole cube plus a plus b का होल क्यूब, तो उसका रिजल्ट सीधे क्या आता है, two a cube plus six a b square, ये आता है। तो इसको अगर आप याद रखेंगे तो आपका ये सवाल आसानी से हो जाएगा, ठीक ना। चलिए आगे बढ़े दोस्तों, यहाँ पर कुछ सवाल और हम लोग देखते हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। ये सवाल देखिए दोस्तों, ये सवाल बड़ा ज़बरदस्त है, है ना। देखने में आपको तो बड़ा अटपटा सा लग रहा होगा, बड़ा ही कठिन सा लग रहा होगा, लेकिन है कठिन नहीं, बहुत आसान सा है। देखिए इसको सॉल्व करने के लिए पहले हम इसका बेसिक जानते हैं। बेसिक कैसे होगा एक बार समझ गए तो ये सवाल आसानी से हो जाएगा। आप चाहें तो सिर्फ देख कर भी इसका आंसर बता सकते हैं। देखिएगा यहाँ पर पाँच की पावर एक बटा दो, पाँच की पावर एक बटा चार, पाँच की पावर एक बटा आठ है, है ना, और ये डॉट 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 अनंत तक चला गया है। अब देखिए दोस्तों, अगर हम अगर हम दोनों तरीका हम इसका बताने वाले हैं, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। अगर हम इसको x मान लें, इस पूरे वैल्यू को अगर हम x मान लें तो क्या हो जाएगा, x equal to पाँच की power one upon two into पाँच की पावर एक बटा चार into five to the power one upon eight, और ये हमारा अनंत तक चला गया। दोनों साइड कर दीजिए आप स्क्वायर, यहाँ भी स्क्वायर करेंगे तो इसका भी टोटल स्क्वायर हो जाएगा, है ना भाई, करेंगे तो दोनों साइड स्क्वायर करेंगे। अच्छा यहाँ से कितना हुआ, अब देखिए दोस्तों, अंदर जब मल्टीप्लाई रहता है तो हर एक पावर में ये पावर गुणा होता है। जैसे अगर हम कहें a की पावर n है इंटू बी की पावर n है, अच्छा चलिए ऐसे हो जाएगा ना, सॉरी, यहाँ पर a की पावर m है और इस पूरे का होल पावर मान लीजिए कि a है, a कह रहे हैं, चलिए कुछ और और मान लेते हैं, मान लीजिए कि p है, ठीक है। तो इस p का मल्टीप्लाई हर एक पावर में होता है, है ना, ये जो बाहर पावर है उसका मल्टीप्लाई हर एक पावर में होता है, यानी कितना हो जाएगा, a की power p n into a की पावर, a की पावर कितना, पी एम, ये हो जाता है, ठीक है। तो इस रूल को भी याद रखिएगा, यानी इस दो का जो बाहर पावर है इसका हर एक पावर के साथ गुणा हो जाएगा। तो कर दीजिए भाई, दो का गुणा इस एक बटा दो के साथ होगा तो दो से दो कट गया, कितना आ गया, पाँच आ गया, ठीक है। इंटू यहाँ पर इसको देखिए, इस दो का गुणा एक बटा चार के साथ होगा तो दो बटा चार, दो बटा चार यानी कितना, दो बटा चार का मतलब क्या हुआ, एक बटा दो हुआ, दो एक कम दो, दो दूना चार, यहाँ पे हुआ पाँच की पावर एक बटा दो इंटू यहाँ पर देखिए पाँच की पावर एक बटा चार आ जाएगा, दो का मल्टीप्लाई यहाँ पे करेंगे तो दो बटे आठ यानी एक बटा चार इंटू इसके बाद क्या होता दोस्तों, इसके बाद होता आपका पाँच की पावर, भाई यहाँ पे है दो चार आठ, फिर दूना सोलह हो जाता, यानी यहाँ पे एक बटे सोलह होता, तो सोलह एक बटे सोलह का गुणा दो से करते तो कितना आ जाता, पाँच की पावर एक बटे आठ आ जाता। फिर ये सीरीज आपका ऐसे ही चलते रहता अनंत तक। अब एक बात बताइए दोस्तों, यहाँ पर क्या है, इधर है एक्स स्क्वायर, आप यहाँ से इसको ऑब्जर्व करिए, यही चीज़ तो फिर से यही आ गया ना, और इसी चीज़ को हमने क्या माना था, एक्स माना था, यानी इतना से इधर ये वैल्यू किसके बराबर है, एक्स के बराबर है। इस पाँच को रहने दीजिए और ये है हमारा एक्स, तो यहाँ से एक्स स्क्वायर का वैल्यू पाँच एक्स आ गया है ना। एक एक्स इधर से एक एक्स इधर से कट गया हमारा, इधर एक ही एक्स बचा और इधर हमारा पाँच बचा, यानी इस पूरे का वैल्यू कितना आ जाएगा दोस्तों, पाँच आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर बने। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। महत्वपूर्ण सवाल करवाए हैं और इनका कॉन्सेप्ट, ट्रिक दोनों के बारे में बात की है इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें अगर आप चैनल पर नए हैं तो। यहाँ पर हम एसएससी की मैथ्स और रेलवे की मैथ्स अलग-अलग दोनों का फाउंडेशन बैच हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं बाकी कुछ ही दिनों में, है ना। तो यहाँ पर ज़रूर जुड़िएगा, ज़रूर जुड़ लीजिए। आप चाहे एसएससी का कोई भी एग्ज़ाम देना चाहते हैं या फिर रेलवे की कोई एग्ज़ाम देना चाहते हैं, दोनों के लिए सेपरेट मैथ पढ़ाया जाएगा, वो भी फाउंडेशन से, मतलब बेसिक से एकदम हर एक चीज़ पढ़ाया जाएगा, है ना। हर एक टॉपिक कवर होंगे, इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करवाएंगे, हर एक टाइप के क्वेश्चन होंगे, टाइप वाइज लेकर चलेंगे, है ना। तो ज़रूर उसमें जुड़िएगा और अभी से सब्सक्राइब करके रख लीजिए क्योंकि बहुत जल्द शुरू होने वाला है वो। तो दोस्तों आप सभी से उम्मीद है कि आप लोग सब्सक्राइब करेंगे और इस चैनल को सपोर्ट करेंगे जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेगा। चलिए दोस्तों आगे मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग सभी अपना ख्याल रखेंगे। जय हिंद।